नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
मिजोरम में अब 3 दिसंबर की जगह 4 दिसंबर को मतगणना होगी। शुक्रवार यानी 1 दिसंबर को चुनाव आयोग ने यह जानकारी दी। राज्य की 40 सीटों पर 7 नवंबर को वोटिंग हुई थी। काउंटिंग 3 दिसंबर यानी रविवार को होनी थी, जिसके विरोध में NGO coordination committee, central young Mizo association और मिजो जिरलाई पॉल जैसे संगठन प्रदर्शन कर रहे थे। दरअसल मिजोरम में बड़ी संख्या में क्रिश्चियन समुदाय के लोग रहते हैं। रविवार ईसाइयों के लिए पवित्र दिन है और ईसाई समुदाय कई धार्मिक कार्यक्रम करता है। काउंटिंग के कारण इनमें बदलाव करना पड़ेगा, इसलिए मांग की जा रही थी कि इस दिन राज्य में वोट काउंटिंग न कराई जाए। राज्य की कुल आबादी करीब 11 लाख, इनमें से नौ लाख छप्पन हजार ईसाई है। काउंटिंग डे बदलने के लिए कई दिनों से विरोध प्रदर्शन चल रहा था। शुक्रवार को इन लोगों ने राजभवन के पास एक रैली की, जिसमें एनजीओसीसी के चेयरमैन लाला छुआना ने चुनाव आयोग पर आरोप लगाया कि पॉलिटिकल पार्टी, चर्चों और एनजीओ ने चुनाव आयोग से कई बार काउंटिंग की तारीख बदलने की अपील की, लेकिन उन्होंने कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। मिजोरम की 40 विधानसभा सीटों पर 7 नवंबर को वोटिंग हुई थी। राज्य में सतहत्तर प्रतिशत मतदान हुआ था। सेरछिप में सबसे ज्यादा सतहत्तर दशमलव सात आठ प्रतिशत तो सियाहा में सबसे कम बावन प्रतिशत मतदान हुआ।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।